देखते ही मुंह में पानी आ रहा है ना, मुझे भी आ रहा है। मेरे पास कुछ नींबू रखे थे तो मुझे लगा कुछ इनके साथ अलग करते हैं, खट्टा मीठा nimbu ka achar बनाते हैं। तो आ, मैंने क्या किया, पहले इनको वॉश किया है प्रॉपर नमक के पानी से, गुनगुने पानी से। अब मैंने यहाँ स्टीमर लगा दिया है। आई I mean mean, मेरे पास स्टीमर नहीं था तो मैंने यहाँ बड़ा सा एक जो कढ़ाई है उसमें पानी डाल दिया है। उसके ऊपर जो ये प्लेट रखी है या थाली ले लीजिए, तो उस पर नींबू रख लीजिए और ढक के रखिए ताकि इसको प्रॉपर स्टीम हो। यहाँ आप अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने ऐसे यूज़ किया। तो जब तक ये स्टीम होता है तब तक साइड में हम इसका मैजिकल मसाला बना लेते हैं। तो ये मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सौंफ के बड़े दो चम्मच लिए हैं ऑलमोस्ट। सौंफ एक बहुत अच्छा फ्लेवर देता है इसमें खट्टे मीठे अचार में। तो इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे ज़ीरा के छोटा डेढ़ स्पून के करीब लिया है। और उसके बाद मेथी दाना लेना है, this is half table spoon. उसके बाद पाँच से आठ जो है काली मिर्च ले लीजिए साबुत। यहाँ पे आप अजवाइन भी ले लीजिएगा, मेरे पास अजवाइन नहीं था, लेकिन अजवाइन बहुत अच्छा फ्लेवर देगा इवन विद दी सौंफ एंड ऑल। तो ये अजवाइन ऑलमोस्ट आप एक टेबल स्पून ले लीजिएगा या डेढ़ टेबल स्पून ले लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, इनको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। हमें जलाने नहीं है, हमें जस्ट एक उतना इसको रोस्ट करना जितना कि इसमें से एक फ्रेगरेंस निकल के आए सारे जो खड़े मसाले हमने डाले हैं उनके। तो ये रोस्ट हो जाएगा ऑलमोस्ट दो से तीन मिनट लगेंगे हार्डली। मैंने यहाँ लो फ्लेम पे रखा है तो इसको चलाते रहना है। यहाँ ये देखिए कलर भी चेंज हो गया, तो हमने यहाँ पे फ्लेम बंद कर दिया है। उसको थोड़ी देर ठंडा होने के बाद अब मैं यहाँ पे अपना जो है ग्राइंड कर देंगे। ग्राइंड करने के लिए मैंने यहाँ ग्राइंडर लगा लिया है और इसमें इसको डाल दीजिए। ये जो आ, मसाला बना रहे हैं, this is really a magical masala for this chutney. आपको आ, अलग से एक फ्लेवर लगेगा इसमें जब आप खाएंगे। सौंफ, ज़ीरा या अजवाइन, इन सब का अलग ही एक टेस्ट निकल के आएगा जो आपको इतना अच्छा बेहतरीन एक एंड रिजल्ट देगा कि बस आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो यहाँ जो मिक्स है, जो मेरा ये मसालों का मिक्स था, ये ग्राइंड हो चुका है। तो इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और अभी हमारा ये मसाला रेडी नहीं हुआ है, ये आधा ही रेडी हुआ है। I mean अभी इसमें और कुछ मसाले जाएंगे। तो यहाँ मेरे को थोड़ा सा मोटा लगा ये मसाला, तो मैंने एक बार फिर चला दिया। अभी बिल्कुल परफेक्ट हो गया, देखिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया।
तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, एक प्लेट में ले लूँगी इसको, क्योंकि जैसे मैंने पहले बोला कि मुझे और इसमें मसाले ऐड करने हैं कुछ। तो सबसे पहले हम इसमें कलौंजी डालेंगे, ऑलमोस्ट एक टेबल स्पून। कलौंजी को हम रोस्ट नहीं करते हैं, इसको पकाया नहीं जाता, तो ये डायरेक्ट ही लेते हैं। तो ये बहुत अच्छा गेन, बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। थोड़ा मैंने यहाँ गरम मसाला लिया है। अब जो है काला नमक लेंगे। काला नमक आप ऑलमोस्ट दो से ढाई चम्मच ले सकते हैं। ला, लाल मिर्च का पाउडर लेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च लिया है मैंने। यहाँ मैंने सादा नमक भी लिया है। आप अब सोचेंगे ये इतना सारा नमक, हाँ इसमें नमक की क्वांटिटी ज़्यादा जाएगी क्योंकि नींबू का अचार बन रहा है। नींबू थोड़ा सा कड़वा होता है और उसकी कड़वाहट को दूर करने के लिए नमक का बैलेंस ज़रूरी है। अब हम इनको प्रॉपर एक मिक्स करेंगे, बहुत अच्छा मिक्स करेंगे। और अब देखिए हमारा फ्लेवर भी इसके बहुत अच्छे आएंगे। बस जो हमारा ये अचार बनेगा इसका इन सारे मसालों का मिक्सचर बहुत अच्छा जाएगा उसमें।
अब ये जो मसाले का मिक्सचर है ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड है कि आपको कितनी क्वांटिटी में जो nimbu ka achar बनाना है वो कितनी क्वांटिटी में बनाना, उसी हिसाब से आपको मसाले लेने होंगे। लाइक जो मेरे पास नींबू है बहुत बड़े बड़े हैं, that is total of like eight to ten. तो अगर आपके पास छोटे छोटे नींबू हैं और बहुत हैं तो आप उस हिसाब से मसाला बनाइएगा, मतलब कम ज़्यादा करना ये it totally depends on you. बस इतना ध्यान रखिएगा क्योंकि नींबू कड़वे होते हैं तो आप काला नमक अच्छे से डालिएगा इसमें। तो यहाँ मेरा जो मिक्सचर है मसालों का वो रेडी हो गया है। अब हम ये नींबू जो है ये अच्छे से स्टीम हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इनको छोटे-छोटे स्लाइसेस में
काट लेंगे। तो अब क्या है देखिए, अब हम इसको रफली चॉप करेंगे। जिस हिसाब से आपके पास नींबू हैं, मतलब जैसे ये बहुत बड़े-बड़े नींबू हैं, आपके पास छोटे-छोटे हैं, तो आप जिस जितनी आ, मतलब जितने छोटे हो सकते हैं उतना काटिए। और ये इंश्योर कीजिएगा कि बीज ज़रूर से निकालिए, क्योंकि बीज जो है वो कड़वे होते हैं। और जैसे आप अगर बीज भी इसके साथ में ही डाल देंगे तो वो कड़वाहट और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इंश्योर कीजिएगा कि जितने हो सकते हैं उतने बीज इसमें से रिमूव कर दीजिए। और अगर एक आधा रह भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ ये है कि जितने हो पाए तो उतना रिमूव कर दीजिए।
तो चलिए फटाफट से सारे नींबू को चॉप कर लेते हैं। तो इनको इतना टाइम नहीं लगता है। अब स्टीम देने के बाद, जैसे स्टीम दी ही जाती है नींबू को ताकि वो सॉफ्ट हो जाए अंदर से और उनकी कड़वाहट जो है थोड़ी बहुत कम हो जाए। तो जैसे हम आगे प्रोसेस करेंगे इनका कड़वाहट भी पन भी दूर हो जाएगा।
तो चलिए यहाँ हो गए हैं सारे नींबू तैयार। तो अब नेक्स्ट हमारा स्टेप स्टार्ट होता है, जहाँ पे हम एक कढ़ाई लेंगे और इस कढ़ाई में हम दो कटोरी जो है शुगर लेंगे।
और आधा कटोरी इसमें मैं पानी डाल रही हूँ और इसकी अच्छे से हम एक चाशनी बनाएँगे। यहाँ कोई तार वार वाली चाशनी नहीं बनानी है, जस्ट एक शुगर सिरप बनाना है। हमारा जो ये khatameethaanchaar बनने वाला है वो ये इसी शुगर सिरप में बनेगा। तो इसको एक बार हम अच्छे से घोल लेते हैं, प्रॉपर एक शुगर सिरप बना लेते हैं। और जैसे ही इसमें जैसे ये झाग आ जैसा आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे पिघल गया है पूरा।
और जैसे ही हमारा पूरा शुगर मिक्स हो जाए तो हम यहाँ क्या करेंगे, जो हमने मसाला रेडी कर रखा है इसको पूरा का पूरा इसमें डाल देंगे और एक बार अच्छे से घोल लेंगे। तो देखिए आपकी यहाँ पे शुगर सिरप बनाना और आपका मसाला की क्वांटिटी टोटली डिपेंड्स ऑन आप कितने ज़्यादा नींबू का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप जिस हिसाब से नींबू का इस्तेमाल कर रहे हैं उसी हिसाब से आपको यहाँ शुगर सिरप और अपना जो ये मसाला क्रिएट करना है इसके लिए ये आपको बनाना होगा। तो यहाँ आपको अपने हिसाब से ही बैलेंस करना होगा। मतलब मैंने जितने नींबू यहाँ पे लिए हैं उस हिसाब से मैंने इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर ली है। तो आप भी अपने हिसाब से क्वांटिटी इसकी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे अच्छे से घोल लेंगे। यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है जिसकी वजह से इसका कलर अच्छा आएगा। तो आपके पास हो तो आप डालिए, वरना आपके पास नॉर्मल मिर्ची है तो आप नॉर्मल मिर्ची ही थोड़ी सी डालिए, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे हम हमारा जो ये मसाला है ये प्रॉपर इसके साथ मिक्स हो गया है। यहाँ हम कोई ऑयल वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो बिना ऑयल के बनेगा ये अचार हमारा। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है ये। अब हम एक काम करेंगे, हमारे जो नींबू हमने तैयार करके रखे हैं वो सारे नींबू इसमें डाल देंगे और इसको एक बार अलट पलट कर लेंगे ताकि सारा जो मस नींबू है वो मसालों में डूब जाए। मतलब हमारा शुगर सिरप इतना होना चाहिए कि हमारा जितने भी नींबू हैं उसमें प्रॉपरली इसमें जो है वो डूब जाए, उतना शुगर सिरप होना चाहिए। तो अगर आपको यहाँ पे शुगर सिरप कम लगता है, जैसे मतलब आपके पास नींबू की क्वांटिटी ज़्यादा है और आप मेंटेन नहीं कर पाए उस चीज़ को, आपको आपके पास शुगर सिरप कम हो गया, एक्स्ट्रा डालने से पहले आप वेट करिएगा ताकि, क्योंकि देखिए जैसे हम इसमें डालते हैं तो ये जो नींबू है ये सोख लेते हैं कुछ शुगर सिरप को, और अगर ज़्यादा शुगर सिरप बनेगा तो वो ज़्यादा ही और लगता है और अच्छा नहीं बनता है। आई I mean mean, वो इतना टेस्टी नहीं लगता है इसमें। तो आप पहले एक बार नींबू डाल दीजिए जितना वो सोख लेता है, और अगर वो बिल्कुल ही ड्राई हो जाता तब आप आपको दोबारा से एक कढ़ाई लगा के उसमें शुगर सिरप क्रिएट करना पड़ेगा और मसाले कुछ बनाने पड़ेंगे दोबारा से। अदरवाइज़ आप वेट कीजिएगा। जैसे यहाँ पे मेरे को पहले लगा था कि शायद मेरा शुगर सिरप कम हो जाएगा,
जिस हिसाब से मेरे नींबू है यहाँ पे, या मसाला कम हो जाएगा। तो बट जब मैंने इसको एक बार पाँच मिनट के लिए रहने दिया इसमें तो इसने सोक करके उसके बाद दोबारा से ये नॉर्मलाइज हो गया। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ज़्यादा नहीं पकाएँगे हम, क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो नींबू है वो स्टीम्ड है, उसमें ऑलरेडी ये नमी आ चुकी है। तो हम एक बॉयल तक के लिए इसको पकाएँगे। आई मीन ऑलमोस्ट पाँच से सात मिनट लगेंगे हमें इसको अच्छे से पकाने में। तो देखिए कितना बेहतरीन कलर आ गया है। तो आ, अब पाँच से सात मिनट हो गया है इसको पकते हुए, एक बार दोबारा से चला लेते हैं और मुझे लग रहा है कि अब इसमें प्रॉपर आ चुका है। देखिए कितना बेहतरीन कलर आया और प्लस जो हमारा इसमें नींबू डाले हुए हैं वो प्रॉपर मसाले को सोख रहा है। अब यहाँ पे आप, यहाँ पे आप एक चीज़ चेक कर सकते हैं, अगर आपको मीठापन इसका कम लगे, आई I mean mean अगर आपको कड़वा लग रहा है या खट्टा लग रहा है ज़्यादा, तो इसको बैलेंस करने के लिए आप यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ का इस्तेमाल करेंगे तो ये इसका मीठापा, मीठापन जो है थोड़ा सा एनहांस होगा। तो तुरंत से इसको बंद कर देंगे गैस को, इसके ऊपर एक जाली रख लेंगे, प्लेट नहीं रखनी है। प्लेट रखने से क्या होगा कि इसमें जो स्टीम पानी जमा होगा, जैसे स्टीम जनरेट होती है तो वो पानी जो है दोबारा से में जाएगा, उसमें कड़वापन और ज़्यादा आएगा। अब मैंने यहाँ पे एक ग्लास जार लिया है। ग्लास जार को क्या करना है, स्टरलाइज करना है। तो बिल्कुल सूखा होना चाहिए ग्लास जार। आप ग्लास जार को अच्छे से धो के सुखा लीजिए। और मैंने यहाँ क्या किया, कोयला गरम कर दिया गैस पे और उस पर मैंने हींग डाली है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। और मैंने ग्लास जार को इसमें उल्टा करके रख दिया इस पर, ताकि ये जो हींग वाली फ्रेगरेंस है ये ग्लास जार के अंदर हो, ये स्टरलाइज हो जाए और एक बहुत अच्छी खुशबू जो है हमारे पिकल को मिले। तो यहाँ पे ये स्टरलाइज हो गया है अच्छे से। अब ये जो हमारा वाह लग रहा है ना, बहुत टेस्टी है ना। मैंने इसको चेक भी किया और बहुत लिटरली बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो अब हम क्या करेंगे, इस ग्लास जार में इसको डाल देंगे। और यहाँ पे क्या है, आप प्लास्टिक का कंटेनर नहीं लीजिएगा, ये ख़राब हो जाता है। ये आपको ये भी इंश्योर करना है कि गीला ना हो कंटेनर। आप हो सके तो ग्लास जार का ही इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आप इसको महीनों तक सेव कर सकते हैं। तो आ, मैंने यहाँ पे सारा का सारा डाल दिया है। और एक चीज़, आप इसमें जब भी आपको खाना हो, आप जो चम्मच इस्तेमाल करेंगे वो भी बिल्कुल सूखा होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ ये ख़राब हो जाता है अचार। तो लीजिए, हो गया हमारा ये खट्टा मीठा सा बहुत ही यम्मी सा अचार रेडी।
तो आप लोग भी जल्दी इसको ट्राई कीजिए और मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कैसा रहा। तो अगर आपको मेरा video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं अपने नए video में, तब तक के लिए खूब सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, नमस्कार।